Hello guys, welcome to Google chemistry. आज हम एक most important topic type of unit cell के बारे में पढ़ेंगे। तो आज मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा। होता क्या है ना कि आपको अगर Solid state अच्छे से समझना है तो ये समझना सबसे ज़्यादा इसेंशियल है। Type of unit cell में मैं आपको भी बेसिकली फोर टाइप के UNIT CELL होते हैं। Simple unit cell, body centred unit cell, face centred unit cell and end centred unit cell. इन सारे चीज़ का डिस्कशन, क्योंकि जब तक आपका ये चीज़ नहीं क्लियर होगा फिर आप आयनिक क्रिस्टलाइन सॉलिड जैसे N A C L, C H C L, इन सब के स्ट्रक्चर को भी नहीं कर सकते। और किसी भी चीज़ के स्ट्रक्चर के फुल स्टडी करने के लिए हमको ये Simple cubic cell या बोले तो पूरी यूनिट टाइप का जो सेल है हमारा, इसको स्टडी करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक हम इसको नहीं पढ़ेंगे हम जान ही नहीं पाएंगे कि कितने एटम कॉर्नर पे हैं, कितने एटम सेंटर्ड पे हैं। तो बहुत ही आराम से समझना है, एकदम प्रैक्टिकली समझना है। तो आप लोग एकदम अच्छे से कॉपी और पेन लेकर फुल कंसंट्रेट हो जाइए, क्योंकि आज का लेक्चर इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। तो आइए हम बात करते हैं Type of unit cell की। सबसे पहले अगर हम बात करें डिफिनीशन की, तो मैंने डिफिनीशन आपको बता दिया था UNIT CELL क्या है। एक बार फिर से हम आपको फ्लैशबैक में ले जाना चाहेंगे, और जो स्टूडेंट्स उस वीडियो को नहीं देखे हैं सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि वो जाके वो वीडियो को प्ले करके देख लें, because होता क्या है ना, डायरेक्ट आप Type of unit cell में आएंगे तो चीज़ें क्लियर नहीं होंगी। तो हम बात करें अगर UNIT CELL की, तो मैंने क्या बताया, रिपीटिंग यूनिट, एक रिपीटिंग यूनिट जो बार बार रिपीट होके क्रिस्टल लैटिस का फॉर्मेशन करती है, उसी को हम क्या कहते हैं, UNIT CELL। जैसे हमारी बॉडी में सेल है, बार बार रिपीट होके बॉडी का फॉर्मेशन करती है, ठीक उसी प्रकार UNIT CELL होती है जो बार बार रिपीट होके एक रेगुलर अरेंजमेंट में इन्फिनाइट नंबर में यूज होके और एक लैटिस या क्रिस्टल का फॉर्मेशन करती है। इतनी चीजें हमारी क्लियर हो चुकी थी। अगर हम बात करें Type of unit cell की, तो मोस्टली बुक में it is mainly divided into two part. वो दो पार्ट कौन से हैं, आप भी मेरे साथ बनाते चलिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वो दो पार्ट हमारे हैं, एक है हमारा सिंपल, क्या है हमारा, एक है हमारा simple unit cell, simple unit cell, अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से। और जो हमारा दूसरा है ये है प्रिमिटिव, सॉरी प्रिमिटिव इसी को कहते हैं। जो हमारा दूसरा है ये है centred unit cell, centred unit cell. अब देखिए आप कहेंगे सर बुक में तो फोर टाइप दिया, हाँ फोर टाइप दिया है, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब हम बात करें सिंपल UNIT CELL की, तो इसी को हम क्या कहते हैं, primitive unit cell, primitive unit, unit cell, primitive unit cell. फिर हम बात करें अगर कि centred unit cell, तो it is divided into three part, ये तीन टाइप के होते हैं और ओवरऑल ये थ्री टाइप और ये वन टाइप आप जब मिला लेंगे तो आपका फोर टाइप हो जाएगा जो कि बुक में है। और इसमें हमारा क्या है, सबसे पहले है फेस सेंटर्ड, Face centred unit cell. आप भी लिखते हुए चलिए। उसके बाद बात करते हैं तो हमारा है body centred unit cell, body centred unit cell. और जो हमारा लास्ट है वो क्या है, एंड centured unit cell. अब देखिए बुक में इन सब का शॉर्ट फॉर्म भी आपको मिल जाएगा। जैसे बेसिकली आप किसी न्यूमेरिकल में या आप किसी क्वेश्चंस में देखते होंगे तो आपको ये ऐसे मिल जाता होगा एस सी, है ना, आपको ये मिल जाता होगा एफ सी सी, ठीक है, इसमें मिल जाता होगा आपको बी सी सी। तो आप सोचते होंगे ये क्या है, तो ये कुछ नई चीज़ नहीं है, ये सारी चीज़ें हैं। ई सी सी यानी कि एंड centured unit cell. तो ये सारी चीज़ें हुई हमारी कैटेगरी यानी कि Type of unit cell. तो अब हमको पढ़ना है कि इसमें क्या करना है और एफ सी सी में क्या करना है, बॉडी सेंटर्ड में और एंड सेंटर्ड में। तो आप सबसे पहले तो इसको नोट डाउन करिए आप, या स्क्रीनशॉट लीजिए। आफ्टर दिस हम एक्सप्लेन करेंगे सिंपल टाइप यूनिट सेल क्या होता है और बहुत ही प्रैक्टिकली इमेजिनेशन को करते हुए हम लोग को एक्सप्लेन करना है। तो आप भी मेरे साथ इमेजिनेशन करिएगा और यकीनन समझ में आएगा आपको। तो ठीक है, आप नोट डाउन करिए। पिछले लेक्चर में जब हमने आपको बताया था कि यूनिट सेल के जो पैरामीटर होते हैं तो हमने कुछ इस टाइप का एक स्ट्रक्चर ड्रा किया था। तो सबसे पहले तो उसको हमको जानना जरूरी है। हमने कहा था कि सबसे पहले एक क्यूबिक के लिए हम पैरामीटर लिखते हैं, हम ऐसा नहीं बोले कि वो हेक्सागोनल और सबके लिए है। तो अगर इसके लिए हम बात करें तो हमने मान लीजिए कि हमारा एक क्या है, यूनिट सेल है, ठीक है। इतनी चीज़ें तो आप भी बना सकते हैं और एकदम हैबिचुअल हो जाइए इस चीज़ को बनाने के लिए, क्योंकि Solid state में ये चीज़ आपको बहुत बार बनानी है। बात करें इसकी तो मैंने कहा कि यहाँ पे जो एंगल होगा 90, यहाँ पे भी 90 और यहाँ पे भी 90, क्योंकि ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। क्लियर। मैंने इसको माना था, मान लीजिए एक्स माना था, इसको वाई माना था, इसको जेड, वो आपके ऊपर है आप क्या मानते हैं। और हमने इसको कहा था ए, इसको कहा था बी, इसको कहा था सी। ये हमारा क्या था, parameter of the unit cell for a cubic system, ठीक है ना। अगर हम इसके लिए बात करें तो हमारी जो वैल्यू आई थी ए बराबर बी बराबर सी, यानी कि इन सारी सारी ये जो डायरेक्शन है सभी डायरेक्शन में इनकी लेंथ इक्वल है, और साथ ही में अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा बराबर 90, यानी कि हम इसको अल्फा मान ले, इसको बीटा मान ले, इसको गामा मान ले। ये तो हमारा क्यूबिक सिस्टम के लिए हमने पैरामीटर पढ़ा था। अब हम अगर बात करें कि हमारा क्या होता है सिंपल टाइप का यूनिट सेल, या आप लिख सकते हैं कि इसको क्या, प्रिमिटिव यूनिट सेल। तो इसके केस में हम बात करते हैं, अगर आप नॉर्मली एक क्यूब लेते हैं, मान लीजिए हमने ये क्यूब लिया, ठीक है, और इसके कार्नर पे, इसके कार्नर पे अगर आप एटम रखते हैं, छोड़िए आपको ये कहाँ से पता चला कि कार्नर पे ही एटम रखते हैं। तो सबसे पहले अगर सिंपल टाइप के यूनिट सेल को एक्सप्लेन करना है तो यहाँ पे जो सभी एटम होते हैं, यानी कि सिंपल टाइप यूनिट सेल में जो हमारे सारे एटम होते हैं वो कहाँ होते हैं, सिचुएटेड एट कार्नर। तो आप लिख सकते हैं कि यहाँ पे पॉइंट करके याद करने के लिए कि atom are situated at each corner, यानी कि जो हमारा क्यूबिक सिस्टम है उसके प्रत्येक कॉर्नर पे ये हमारे एटम जो है स्टेबलाइज होते हैं। अब हम बात करें कि ये हमारा एक क्यूबिक है, UNIT CELL है, इसमें कितने कॉर्नर हैं, तो इस चीज़ को समझने के लिए हम थोड़ा सा आपको कोशिश करेंगे समझाएं, और आप इमेजिनेशन भी करिएगा कि मान लीजिए आपके हाथ में एक क्यूब है, एक यहाँ पे होगा कॉर्नर, एक यहाँ पे होगा और एक यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। कितना हुआ हमारा 1 2 3 4 5 6 हुआ। हमको दो कॉर्नर और करने चाहिए, एक हम यहाँ पे और एक यहाँ पे, यानी कि हमारे पास टोटल कितने कॉर्नर हुए, 8 कॉर्नर हुए। हमारे पास कितने कॉर्नर हुए, 8 कॉर्नर हुए, यानी कि 8 एटम जो है 8 कॉर्नर को कवर करेंगे। मैंने कहा कि सिंपल टाइप UNIT CELL में क्या होता है, इसमें एटम जो है ईच कॉर्नर को कंसिस्ट किए होते हैं, यानी कि atom are situated at each corner, यानी कि कितने कॉर्नर हैं, 8 कॉर्नर हैं। ये कितने कॉर्नर, 8 कॉर्नर हैं। तो अगर हम बात करें 8 कॉर्नर है और कितने एटम हमारे 8 हैं। अब ये इस पूरे क्यूबिक का कितना परसेंट पोर्शन अपने आप में ऑक्यूपाइड करते हैं, ये चीज़ मैटर करेगी। तो अगर हम आपको प्रैक्टिकली थोड़ा सा दिखाना चाहेंगे, अगर हम आपको एक क्यूब लें और क्यूब के चारों कॉर्नर पे, सॉरी आठों कॉर्नर पे हम बॉल रखने को कहें, तो एक बॉल क्यूब के कितनी पोर्शन को ऑक्यूपाइड करेगी, ये चीज़ अगर हमको क्लियर हो गई तो फिर हम आसानी से इसके न्यूमेरिकल क्या इसके सारे फार्मूले डिराइव कर लेंगे। इस चीज़ को समझने के लिए आप ध्यान से देखिएगा कि अगर ये एक पूरी बॉल है, अगर ये एक पूरी बॉल हम यहाँ पे बता रहे हैं, मान लीजिए हमारी एक बॉल है जिसको इसके कॉर्नर पे रखना है, ठीक है, इसके कॉर्नर पे रखना है, तो ये अगर हम ऐसे कहें तो ये इतना पोर्शन ही बस इसमें आ रहा है। ये देखिए बॉल का बस इतना पोर्शन इसमें आ रहा है, बाकी मोस्टली पोर्शन बाहर है, यानी कि ये जो ऑक्यूपाइड कर रही है बहुत ही कम। अगर हम बात करें ये हाफ करने को, तो ये हाफ कर दें तो हाफ तो ये कर ही नहीं रही है। अब बात करें हाफ बॉल की, यानी कि हम एक हाफ बॉल की बात करें कि इसमें से कितना कर रही है। अब इस हाफ बॉल से आप देखेंगे तो एक नाइन्टी इस हाफ यानी इतने में से यहाँ से हम अगर देखेंगे, ये यहाँ से एक नीचे आई, एक इधर, एक इधर, यानी 90 पे 3 अगर करें तो हम यहाँ से कर सकते हैं कि एक यहाँ आई है और एक हमारी यहाँ गई है, एक यहाँ और एक यहाँ, ये हमारी हाफ बॉल। या और अच्छे से इसको बनाना चाहें तो हम और अच्छे से कर दे रहे हैं। देखिए हाफ बॉल का मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि ये हमारी हाफ बॉल है। थ्री डी में आप इसको समझिए, सोचिए, और आधे में तो ये है ही नहीं, आधे में देखना है कितना ऑक्यूपाइड करना। और मान लीजिए ये हमारा, ये इसका कॉर्नर है, तो हम इसको चार, सबसे पहले चार पार्टिसिपेट, चार भागों में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और हम देखेंगे कि जो हमारा, आप ध्यान से देखिएगा कि जो हमारा क्यूब के अंदर है वो बस इतना पोर्शन है, ये इतना पोर्शन है। अब ये इतना पोर्शन आपको हाफ दिख रहा होगा, बट नहीं, ये एक बटे फोर है, ये आधा आधा इसका पोर्शन, ये तो पूरा खाली है, यानी एक बटे दो पूरा खाली है। और ये बॉल जो हमारी ऐसे है ना, तो आधा पूरा खाली है और एक बटे चार यानी कि इस साइड में ही केवल, ये केवल इस साइड में ही इस कॉर्नर को कवर की है। यानी कि अगर हम पूरे बॉल यहाँ पे एक बटे चार पोर्शन कवर की है, हाफ बॉल के लिए, और फुल्ली बॉल के लिए एक बटे आठ पोर्शन ऑक्यूपाइड की है। जैसे हम आपको ऐसे समझा रहे हैं, मान लीजिए कि ये देखिए, ये हमारे पास एक क्यूब है, ये हमारे पास एक क्यूब है। सबसे पहले तो इसके आठ कॉर्नर पे हम आठ बॉल रखेंगे, एक यहाँ पे, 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 यानी कि आठों कॉर्नर पे हम एक बॉल रख दिए। ठीक है, क्लियर। अब इस बॉल के द्वारा कितना पोर्शन ऑक्यूपाइड किया जा रहा है, तो अगर इस पे हम एक बॉल रखेंगे, अगर इस पे हम एक बॉल रखेंगे तो सबसे पहले तो ये देखिए, अगर इस पे हम एक बॉल रखेंगे तो ये पहले देखिए यहाँ पे हम रखे हैं तो आधा पोर्शन तो ये मतलब ऊपर वाला पोर्शन तो पूरा खाली रहेगा, ऑक्यूपाइड नहीं होगा। फिर हम बात करेंगे अगर आधी बॉल की, तो आधी बॉल में भी ये देखिए, आधी बॉल में भी ये ऐसे यहाँ पे बॉल रखी जाएगी, आधी बॉल में ये एक बट्टे चार पोर्शन केवल ऑक्यूपाइड होगा जो इसमें पाया जाएगा, इस क्यूब में पाया जाएगा। कैसे मैंने समझाया कि आधी बॉल तो पूरी खाली है, फिर इस आधी बॉल को जब हम लिए, फिर इसमें जब हम 90 एंगल पे वो किए तो होता क्या है ना कि जब हम 90 एंगल पे वो किए तो आधी बॉल तो इधर पूरी छूट गई, यानी कि आधी की आधी, और इस आधे में ये इतना ही कवर हो रहा है, यानी कि इसके उधर वाला पोर्शन खाली है, यानी कि एक बटे चार पोर्शन कवर हो रहा है इस क्यूब में। तो हम कह सकते हैं कि इस क्यूब में एक एटम या एक बॉल का ओवरऑल फुल्ली बॉल का वन, वन अपान एट यानी वन एट्थ पार्ट कवर हो रहा है, यानी कि एक बटे आठ पार्ट ये फुल्ली ऑक्यूपाइड कर रही है किसकी, cubic unit cell की, क्या बॉल या एटम। तो ये चीज़ हमारी हो गई। तो अगर हम इसके लिए रखें तो हमारे पास कितने कॉर्नर है, आठ कॉर्नर है, और कितना ऑक्यूपाइड हो रहा है, हमारे पास जो ऑक्यूपाइड हो रहा है वो one upon eight atom occupied हो रहा है। यानी कि अगर हम बात करें टोटल एटम कितने ऑक्यूपाइड हो रहे हैं, टोटल एटम, तो ये एट से एट कट गया, यानी कि एक एटम। अगर हम बात करें कि हमारे आठ कॉर्नर हैं, इस UNIT CELL में हमारे एट कॉर्नर हैं और एट कॉर्नर पे वन अपॉन एट्थ पार्ट उसका ऑक्यूपाइड हो रहा है, तो एट कॉर्नर और वन अपॉन एट पार्ट अगर ऑक्यूपाइड हो रहा है उसके लिए टोटल एटम निकालें इस पूरे क्यूबिक के लिए, तो केवल और केवल एक एटम आएगा। कहाँ से आएगा, ये देखिए एट एट कट जाएंगे, एक एटम, यानी कि टोटल हमारा एक UNIT CELL में एक एटम के जितना डिस्टेंस या एक एटम के जितना पोर्शन ऑक्यूपाइड होता है। तो ये हमारा इसके लिए हो गया। और सिंपल UNIT CELL या प्रिमिटिव UNIT CELL, मैंने आपको बताया कि इसमें केवल कॉर्नर पे एटम उपस्थित होते हैं, ना सेंटर पे ना फेस पे, केवल और केवल कॉर्नर पे। So it is called simple unit cell और प्रिमिटिव UNIT CELL. ये चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी, I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बस आप ये वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा अच्छे से समझिएगा।
और टोटल इमेजिनेशन बॉल को हाफ कर दें, क्यूब के एक कॉर्नर पे रखें तो वन हाफ बॉल की one one upon four part यानी वन फोर्थ पार्ट कवर होगा। देन हम फुल बॉल के लिए कह सकते हैं वन एट्थ पार्ट कवर्ड हुआ। सो यहाँ पे हमने ये फार्मूला रखा और total atom covered by in a unit cell is one, value कितनी आई वन। अब आपसे न्यूमेरिकल में ये बहुत काम आएगा। आज हम लोग ये जो भी पढ़ेंगे इन सब के न्यूमेरिकल तुरंत देखेंगे, जिससे चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो। अब जो हमारा दूसरा टाइप है वो क्या है, वो हमारा है एफसीसी। इसको आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम एफसीसी को एक्सप्लेन करते हैं। बात करें अगर कि फेस सेंटर्ड यानी कि जो हमारा सेकेंड टाइप का UNit CELL है, यानी सेंटर्ड UNit CELL में पहला और वो से ओवरऑल में ये दूसरा टाइप जो है Face centrued unit cell. तो इसके लिए सबसे पहले आप स्टार बना के लिख लीजिए कि यहाँ पे एटम ईच कॉर्नर पे तो होते ही है, एटम कॉर्नर पे तो रहेंगे ही रहेंगे, साथ में फेस पर भी रहेंगे। अब आप सोचेंगे सर ये फेस क्या होता है, मतलब ये है कि ये जो हमारा ये कॉर्नर है, यानी इस कॉर्नर, इस कॉर्नर, इस, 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 यानी एट कॉर्नर तो एटम रहेंगे ही रहेंगे, और एट कॉर्नर पे एटम रहेंगे तो one upon eight portion cover करेंगे, यानी कि ओवरऑल एक एटम की डिस्टेंस ऑक्यूपाइड करेंगे। इतनी चीज़ क्लियर। उसके साथ साथ फेस पे, फेस क्या है, यानी एक यहाँ, एक यहाँ दो, एक यहाँ तीन, एक यहाँ चार, एक ऊपर से पाँच, एक नीचे से छः, यानी कि आठ कॉर्नर प्लस छः फेस ऑक्यूपाइड करेंगे। बट अब हम आपको, अब हमको ये देखना है कि फेस पे कितनी पोजीशन ऑक्यूपाइड करेंगे। तो इस चीज़ के लिए आप समझिए, देखिए सबसे पहले तो हम एक फिर से UNit CELL बनाते हैं और आप भी मेरे साथ बनाते रहिए। ये देखिए सबसे पहले हमने एक UNit CELL जनरेट किया, ठीक है, ये UNit CELL हमने जनरेट किया। हम बात करें, हमने कहा कि यहाँ पे सबसे पहले हम लिख दे रहे हैं each corner, each corner and each faced, each faces, यानी एटम जो हमारे एटम प्रेजेंट, जो हमारे एटम प्रेजेंट होते हैं वो ईच कॉर्नर और ईच फेसेस पे। अगर हम बात करें तो हमारा एक एटम यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे होगा दो, एक यहाँ पे होगा हमारा तीन, एक यहाँ पे होगा चार, एक यहाँ पे पाँच, यहाँ पे छः और यहाँ पे सात और यहाँ पे आठ। ये हमारे आठ कॉर्नर हो गए। ये किसके लिए हम लोग पढ़ रहे हैं, एफसीसी के लिए। ये हमारे आठ कॉर्नर पे। इसके साथ साथ मैंने कहा फेस पे, यानी कि एक यहाँ पे मैंने अभी आपको दिखाया ना कैसे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, ये चार हुए। और एक मैंने आपको दिखाया, ये देखिए, मान लीजिए कि हमने एक यहाँ दिखाया, एक यहाँ दिखाया, एक यहाँ दिखाया, एक यहाँ, अब एक ऊपर से एक नीचे से, तो ऊपर नीचे, ऊपर नीचे तो हम दिखा दिए हैं, साइड साइड दिखा दिए हैं, यानी ये ये दिखा दिए और ये और ये दिखा दिए, बट ये और ये नहीं दिखाए। इसके लिए दो डॉट हमको यहीं पे लगाना होगा, यानी कि एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। ये चीज़ें आपको क्लियर तो हो रही है ना, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, तो एक उधर पीछे से और एक इधर आगे से भी तो जाएगा, तो ये चीज़ें हो गई। यानी कि अगर हम कहें यहाँ पे कवर कितना हुआ, तो हमारा एट कॉर्नर पे, एट कार्नर पे कितना कितना ऑक्यूपाइड हो रहा था, वन अपान एट ऑक्यूपाइड हो रहा था ना कार्नर के द्वारा। तो ये हमारा, हम टोटल एटम की बात कर रहे हैं, टोटल एटम की बात कर रहे हैं, कितना ऑक्यूपाइड किया पोजीशन। तो एट कार्नर पे एट एटम है और एट कार्नर पे एट एटम कितनी पोजीशन ऑक्यूपाइड कर रहे हैं, वन अपान एट पोर्शन। कैसे, अभी हमने देखा था ना ये हाफ बॉल लेकर कि कैसे ये जो है डिवाइड करते हैं, यानी कि ये इतना पोर्शन, यानी उधर का पूरा तीन पोर्शन छोड़ के बस एक पोर्शन, यानी हाफ का वन अपान फोर, यानी ओवरऑल का one upon eight portion cover करते हैं। इतनी चीज़ें क्लियर। अब हम बात करते हैं, ये तो कार्नर पे, यानी कट के ओवरऑल एक एटम हमारा आया कार्नर पे जो ऑक्यूपाइड होता है। बात करते हैं अगर हम फेसेस की, तो कितने फेसेस हैं आप देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः, और यहाँ पे भी एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छः फेसेस हैं। तो हम यहाँ पे सबसे पहले सिक्स फेसेस लिख दे रहे हैं, ठीक है। अब कितना पोजीशन ऑक्यूपाइड हो रहा है, मान लीजिए कि ये एक फेस है, इसमें हम एक बॉल ऐसे फेस से डालें तो पूरी नहीं डालना है हमको, इस फेस पे ही रखना है, तो आधी बॉल अंदर जाएगी आधी बाहर, यानी वन अपान टू। अरे आप सीधी सी बात है कि अगर ये हमारा एक फेस है और इसमें एक बॉल ऐसे रखें तो ये हाफ पोर्शन, ये हाफ पोर्शन अंदर जाएगा, यानी वन अपान टू। तो हम यहाँ पे six into one upon two कर सकते हैं, ये कट के आएगा थ्री, यानी कि अगर हम कहें फेसेस के द्वारा तीन एटम की पोजीशन, लगभग तीन एटम के जितना डिस्टेंस कवर हो रहा है, और जब इनको जोड़ दें टोटल कितना कवर हो रहा है, यानी एक फेस सेंटर्ड UNit cell में कितना कितनी पोजीशन ऑक्यूपाइड करता है एटम क्यूबिक की, तो थ्री प्लस वन यानी कि फोर, यानी टोटल एटम कितने हुए, फोर हुए। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए, यहाँ से भी न्यूमेरिकल काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं। अब हम बात करते हैं, आई होप समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं तीसरे टाइप की, जो कि हमारा क्या है, यहाँ पे हम फेस सेंटर्ड लिखे थे, अब हम लिख दे रहे हैं कि बॉडी सेंटर्ड। बस यहाँ पे आप चेंज कर दीजिए। सेंटर्ड UNit cell में क्या होता है, तो सबसे पहले पॉइंट लिखिए कि यहाँ पे कार्नर तो एटम लेता ही है, corner as well as centre of body, यानी कि एक सेंटर को भी कवर करता है बॉडी में, यानी UNit cell के सेंटर में, यानी कि कार्नर तो ये रहेंगे ये आठ एटम, साथ ही साथ एक एटम बीच में। या हम कह सकते हैं कि जैसे हमारा ये है, मान लीजिए यहाँ से एक पोल डाल दिए, यानी कि ये सेंटर में जैसे ये उपस्थित है एक यहाँ पे और आठ कार्नर पे, ये देख रहे हैं ना आपको, ये दिखाई दे रहा होगा, जैसे ये है सेंटर में, ये तो बहुत बड़ा है, वो छोटा सा रहेगा, और आठ कार्नर पे, तो जो अंदर रहेगा वो तो पूरा कवर रहेगा, इतनी चीज़ें क्लियर। और जो कार्नर पर रहेगा वन अपान एर्थ, यानी वन एर्थ पोजीशन कवर करेगा। तो इसमें ज़्यादा कुछ दिमाग तो लगाना नहीं है, पूरा अंदर है तो पूरा रहेगा। तो अगर हम इसके लिए बात करें तो सबसे पहले कार्नर के लिए बात करें, यानी कार्नर एटम, तो कार्नर पे एटम कितना आठ है और कितना पोजीशन लेता है एट, यानी कि वन वैल्यू आएगी। फिर हम बात करें अगर सेंटर्ड की, वन सेंटर्ड एक ही रहेंगे सेंटर पे, ठीक है, क्योंकि सेंटर एक ही है। वन सेंटर्ड पे बात करें तो हमारा कितना इसकी वैल्यू पूरी पूरी की पूरी बॉल ये उसके अंदर ही रहेगी, यानी कि पूरा एक एटम पूरा उतना स्पेस लेगा उस क्यूब का। यानी कि अब हम बात करें अगर टोटल की तो हम क्या कह सकते हैं, वन प्लस वन बराबर टू, यानी टू एटम की जितनी पोजीशन ऑक्यूपाइड करेगा बी सी सी, इसको हम शॉर्ट में बी सी सी कहते हैं। ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी और अच्छे से। और फिर अब हम बात करते हैं लास्ट जो हमारा क्या है, एंड सेंटर्ड। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो आप बना लीजिए। एंड सेंटर्ड की बात करते हैं तो इसमें ज़्यादा हेरफेर नहीं करना है, बस थोड़ा सा चेंज हमको करना है। जैसे हम सबसे पहले हम इसको नीचे मिटा दे रहे हैं, बाकी ये चीज़ें इतनी चीज़ें सेम रहेंगी। एंड सेंटर्ड में कॉर्नर पे तो रहेगा, यानी कि ईच कॉर्नर हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ईच कॉर्नर यानी ईच कॉर्नर पर रहेगा एज वेल एज यहाँ पे जो हमने केवल सेंटर लिखा है, यहाँ पे ई सी सी भी आप कर सकते हैं इसका शॉर्ट फॉर्म। देखिए each corner as well as two faces, यहाँ पे दो फेस पे केवल रहेंगे, और वो भी कहाँ, दो फेस, केवल और केवल दो फेस लेंगे। तो देखिए अगर दो फेस लेंगे यानी कि एक हम यहाँ से मान ले रहे हैं, एक ऊपर से ले रहा है और एक नीचे से, तो हम डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, या आपको यहाँ नहीं अच्छा लग रहा है तो आप ऐसे कर लीजिए, दो फेस ले लीजिए, ठीक है, एक ऊपर से एक नीचे से, मतलब एक दूसरे के अपोजिट। यानी कि अगर हम इसमें बात करें तो एक फेस ऊपर, एक एटम ऊपर से रखे, एक एटम नीचे से, यानी 50% एटम का पोर्शन इधर कवर्ड हुआ, 50% नीचे से। क्लियर हो रहा है ना। और ये एक one, one eighth position, one eighth part तो ये कॉर्नर लिया ही है। यानी कि अगर हम बात करें ई सी सी की तो each corner as well as two faces, तो ईच कॉर्नर के लिए वैल्यू फिर वन एटम आएगी। कैसे आएगी ये सारी चीज़ें हम लोग देख चुके हैं। बात करें अगर टू फेसेस की, टू फेसेस की अगर बात करें तो यार देखो मैंने कहा ना 50% पोर्शन, तो अगर दो फेसेस की बात हो रही है, केवल और केवल दो फेसेस की बात हो रही है, और कितना कवर कर रहा है, वन हाफ पोजीशन कवर कर रहा है। आपको मैंने दिखाया ना वन हाफ, ये देखिए कवर किया है, और ये ई सी सी के लिए है, अब वहाँ पे एफ सी सी के लिए था, तो वहाँ पे क्या था, वहाँ पे छः फेसेस में छः कवर कराए थे वन हाफ पोजीशन, यहाँ पे दो फेसेस की केवल एंड सेंटर्ड में और एफ सी सी में बस इतना अंतर है। तो इसकी वैल्यू आएगी कट फिट के एक, यानी वन प्लस एक बराबर टू, यानी टोटल एटम कितने पोजीशन, टोटल एटम कितनी पोजीशन ऑक्यूपाइड करेंगे, टोटल एटम ऑक्यूपाइड करेंगे दो एटम की पोजीशन। तो ये हमारा चारों टाइप हुआ, यहाँ पे फोर कर लीजिएगा। तो ये हमारा चारों टाइप हुआ Type of unit cell का। सबसे पहले एस सी, फिर एफ सी सी, फिर बी सी सी और फिर ई सी सी। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, और ये सारी वैल्यू आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर अभी तक कुछ चीज़ें नहीं याद हुई हैं तो मेरी गारंटी मैं आपको याद करके ही कंप्लीट करूँगा। सबसे पहले तो अब हम एक कंपैरेटिव स्टडी करते हैं। बात करें अगर इसकी कंपैरेटिव स्टडी की तो सबसे पहले आपको एक टेबल जनरेशन करना होगा। सबसे पहले यहाँ पे Type of unit cell लिखिए। जैसा कि हमने बेसिकली फोर टाइप के यूनिट सेल पढ़े, तो ये हमारा सिंपल क्यूबिक हो गया, ये हमारा फेस सेंटर्ड हो गया, ये बॉडी सेंटर्ड और ये एंड सेंटर्ड, ठीक है ना। इतनी चीज़ें। कुछ बुक्स में आपको तीन ही में कंपैरेटिव स्टडी देगा, ये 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 एंड सेंटर्ड को नहीं देता। तो हम आपको चारों बता दे रहे हैं, अब आपके ऊपर डिपेंड है कि आपके बुक में कैसा है या क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है। और ये रैंक मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी कभी NEET वगैरह में रैंक से क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं सिंपल क्यूबिक में हमने देखा था कि कितने एटम कार्नर पे उपस्थित थे, हमारे एट एटम यानी वन अपान एट इतने थे, यानी कट पिट के एक इतना एटम कार्नर ऑक्यूपाइड कर रहा था। क्लियर। फिर हम बात करते हैं फेसेस पे, तो यार सिंपल क्यूबिक में एक भी एटम फेस पे नहीं थे और ना एक भी सेंटर्ड पे, और टोटल एटम जो थे हमारे एक, क्योंकि कट पिट के एक ही आया था, आपको याद होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं फेस सेंटर्ड में, तो यहाँ पे भी हमने कहा था कि फेस सेंटर्ड में कार्नर तो कवर करेंगे ही करेंगे, साथ में छह फेसेस को भी कवर करेंगे, यानी कि eight into one upon eight corner पे एक आया कट पिट के, और फेस पे कितने six into one upon two, क्योंकि फेस में कितना कवर करते हैं फिफ्टी परसेंट, ये कट पिट के थ्री आया, यानी तीन फेस पे एक यहाँ पे, और सेंटर्ड पे एक भी नहीं थे एफसीसी के केस में, और three one three plus one करेंगे तो ओवरऑल फोर एटम। क्लियर। फिर हम बात करते हैं बॉडी सेंटर्ड में, तो यहाँ पे भी हमारे कॉर्नर पे तो थे ही थे, यानी कट पिट के ये भी एक आया। बट बात करते हैं फेसेस पे, तो हमारी बीसीसी में फेसेस पे एक भी नहीं थे, और जो हमारा था वो सेंटर पे था एक, यानी कि वन प्लस वन कट के कितना आया एक। क्यों यहाँ पे पूरा एक लिया, क्योंकि जब सेंटर में है यार तो पूरा कवर्ड पूरा ऑक्यूपाइड है, तो यहाँ पे दो होगा, ठीक है ना, क्लियर। फिर हम बात करते हैं ईसीसी यानी एंड सेंटर्ड पे, तो यहाँ पे हमने ये तो पढ़ा, यानी कार्नर पे सब में रहेंगे एटम, यानी सब में, और कितना कवर्ड करेंगे वन एट्थ पोर्शन, ये चीज़ मैंने समझा। हम बात करते हैं यहाँ पे फेस पे, तो यहाँ पे केवल टू फेसेस रहते हैं, दो फेसेस पे हैं और one upon two portion cover करेंगे कट पिट के हमारा कितना आएगा एक, यानी कि वन प्लस इस पे एक भी नहीं, सेंटर्ड पे बस एक में। अगर आपसे कोई पूछे कौन सी ऐसी टाइप की UNIT CELL है जिसमें केवल सेंटर्ड कवर होते हैं, तो BCC body centred cubic cell. Clear. फिर हम बात करते हैं इसकी, तो one plus one arrow sorry is equal to two, यानी कि अगर बात किया जाए आपसे एससी की रैंक कितनी है एक है, एफसीसी की कितनी फोर्थ और बीसीसी की कितनी टू, ईसीसी की टू। तो ये हमारी कंपैरेटिव स्टडी हुई Type of unit cell की। स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। फिर एक टर्म हम आपको क्लियर कर रहे हैं क्या होता है कोऑर्डिनेशन नंबर, क्योंकि बिना इसको पढ़े हम और चीज़ें नहीं क्लियर कर सकते। कोऑर्डिनेशन नंबर वो आपको जो मतलब जो भी अभी तक पढ़े होंगे, अभी यहाँ पे थोड़ा सा इसके केस में लेना है कि कई सारे एटम या कई सारे बॉल अगर रखे जाएँ तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा। और हाँ, ये मैंने हमने जो भी पढ़ा ये हम क्यूबिक सिस्टम के लिए पढ़े हैं, आप ये मत सोचिएगा कि सर ने कंप्लीट करा दिया, अभी हेक्सागोनल के लिए हम अलग से पढ़ेंगे, ठीक है ना, ऑक्टाहेड्रल के लिए और अलग। तो ये चीज़ हुई। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, अगर हम आपसे कहें देखिए अगर हम आपसे कहें कि ये एक बॉल है हमारे पास और इस बॉल से एक ये बॉल टच है, एक ये बॉल टच है, एक ये बॉल टच है और एक ये बॉल टच है, तो इस बॉल की कोऑर्डिनेशन नंबर यानी कि यहाँ पे चार पड़ोसी हैं, चार उसको घेरे हैं, तो इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर फोर हुई। बट अगर यहाँ पे एक बॉल और टच होती, एक बॉल और टच होती तो इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होती। यानी कि एक बॉल से जितने क्लोज्ड उसके बॉल टच हैं, यानी जिसको उसको जो उसको सराउंडिंग किए हुए हैं, central metal atom, sorry metal journey है, सेंट्रल एटम को जितने एटम क्या किए हैं, सराउंडिंग किए हुए हैं और टच किए हुए हैं, वही उसकी क्या हो कोऑर्डिनेशन नंबर। तो ये बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है, अभी हमारे काम आगे आएगी। अब हम बात करते हैं कि यहाँ से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल की, और रुके रहिएगा, क्वेश्चंस ऑफ द डे आज आपको जरूर मिलेगा और बहुत ही अच्छे से मिलेगा, तो उसको भी आपको करना है। सबसे पहले हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम देखते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेड आपके ट्वेल्थ वाले एग्जाम में आ सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन है A F C C, F C C बोले तो फेस सेंटर्ड क्यूबिक क्रिस्टल की बात हो रही है। A F C C crystal is made up by A and B. एक एफ सी सी क्रिस्टल है जो ए और बी एटम से मिलकर बना है। Clear. If atom A is situated, यदि एटम ए उपस्थित है एट कार्नर, एटम ए कहाँ पे उपस्थित है, कार्नर पे, यानी कि इसके प्रत्येक कार्नर पे ए एटम, एक एटम है जो कि आठों कार्नर को कवर किए है, वो एटम कौन सा है, ए। और बी जो है एट फेसेस, बी फेस पे, यानी कि यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से और नीचे से। Then determine the molecular formula of this compound. तो इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा, तो इस ऐसे क्वेश्चंस को करने का तरीका, सबसे पहले तो आप बात करें अगर एफ सी सी की, तो आपको पता है कि एफ सी सी भी कार्नर पे होते हैं एटम और एज वेल एज फेसेस पे, ठीक है, यानी कार्नर और फेसेस दोनों पे हमारे होते हैं। तो अगर हम बात करें कार्नर पे, तो कार्नर पे हमारा ए एटम है, यानी कि एटम ए की बात हो रही है यहाँ पे, एटम ए के द्वारा, तो यानी eight into one upon eight, ये कितना आएगा, ओवरऑल वन एटम ऑक्यूपाइड होगा। इतनी चीज़ें क्लियर। अब हम बात करते हैं फेसेस पे, तो हमारा एफ सी सी के केस में कितने फेसेस हैं, यानी बी एटम के लिए कितने केस फेसेस हैं हमारे, सिक्स होते हैं, और कितनी पोजीशन ऑक्यूपाइड करते हैं, वन अपॉन टू, यानी कट के आया कितना, थ्री। अब यानी ए हमारा एक एटम आया और बी हमारा तीन एटम ऑक्यूपाइड कर रहा है, क्लियर ना। ए के द्वारा एक एटम की पोजीशन ऑक्यूपाइड की जा रही है और बी के द्वारा थ्री, यानी कि जो फार्मूला बनेगा ए बी थ्री टाइप का बनेगा। क्लियर। ये हमारा मॉलिक्यूलर फार्मूला हुआ, ये हमारा आंसर हुआ। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। और फिर इसके जस्ट बाद इसी टाइप का एक क्वेश्चंस मैं आपको देता हूँ जो कि आपके लिए क्वेश्चंस ऑफ द डे यानी कि एच डब्ल्यू यानी हार्ड वर्क रहेगा, और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, और आपको नहीं आता तो कोई बात नहीं, हम कल इसको एक्सप्लेन कराएंगे। क्वेश्चंस ऑफ द डे आपका जो है ये हमने क्वेश्चंस लिख दिया। आप सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप नोट डाउन करिए, मैं एक बार बोल भी रहा हूँ, अगर आपको ये चीज़ क्लियर ना दिख रही हो तो उसके लिए इन N A C L crystal, एक N A C L crystal है, C L ion arrange in F C C, जो हमारा क्लोरीन आयन है, एन ए सी एल में दो टाइप के आयन है, केटायन सोडियम एक क्लोरीन आयन है, वो अरेंज है एफ सी सी यानी फेस सेंटर्ड cubic cell में या फेस सेंटर्ड UNit CELL में।
अरेंज है। Determine the number of chlorine ion, यानी कि इस एनायन सॉरी इस कैटायन का यानी इस क्लोरीन का कितने आयन उपस्थित होंगे उस एटम में। तो जैसे हमने पिछला क्वेश्चन किया सेम, यहाँ पे ए बी की बात हो रही है बस, और वहाँ पे सॉरी वहाँ पे ए बी की बात हुई थी, यहाँ पे क्लोरीन की। एक चीज़ मैं आपको हिंट दे रहा हूँ कि जितने नंबर ऑफ सोडियम होंगे उतने नंबर ऑफ क्लोरीन होंगे, क्योंकि दोनों इक्वल होते हैं, दोनों की कोऑर्डिनेशन नंबर इक्वल होती है। तो इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।